तो खेसारी लाल यादव Pawan Singh से कहते हैं कि हम पोखरा के बीच में घर बनवावतानी, उ घरवा देखे में ऐसा रही कि पूछा मत। और इसके बाद से वहां पर निरहुआ बैठे होते हैं। Pawan Singh एक आध मिनट सुनते हैं कि खेसारी कौन से पोखरा के अंदर घर बनवाएंगे, कौन सा वो जमीन खरीद लिए हैं। और इसके बाद Pawan Singh कहते हैं कि हट छोड़ा, हम यही जा जंगलवा पर से कूद के अपन जान दे दें। यह कहानी निरहुआ सुनाते हैं। अब एक और कहानी है कि सानिया मिर्जा के ऊपर खेसारी लाल यादव गाना गाते हैं। खेसारी लाल यादव जो आज पूरी दुनिया में नंबर वन पर ट्रेंड कर जाते हैं, भारत में तो नंबर वन पर रहते ही रहते हैं, उस खेसारी लाल यादव को सानिया मिर्जा ने जेल भिजवा दिया था। और आज खेसारी के जन्मदिन के अवसर पर हम आपको ये दोनों कहानी सुनाएंगे। एक कहानी निरहुआ ने खुद सुनाई थी तो दूसरी कहानी हर कोई जानता है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। सबसे पहले अगर निरहुआ, Pawan Singh और खेसारी वाले कहानी की शुरुआत करें तो निरहुआ बताते हैं कि एक बार खेसारी, पवन और हम एक साथ मिलते हैं। खेसारी को आदत है कि कहीं जाएंगे तो बात करेंगे कि हम पांच तल्ला मकान खरीद लिए हैं, हम दस तल्ला घर बनवा रहे हैं, हम फलनवा जगह का दो कितना करोड़ का जमीन खरीद लिए हैं। और Pawan Singh को यह सब बर्दाश्त नहीं होता है। निरहुआ कहानी सुनाते हैं कि खेसारी आकर बैठते हैं और वो कहते हैं कि भैया हम पोखरा के बीच में अब घर बनवाएंगे, एकदम जो तालाब होता है उसके बीचों बीच पानी के अंदर पिलर डलवाएंगे और उसके ऊपर पूरा घर बनवा देंगे और चारों तरफ से रोड रहेगा जो घर को कनेक्ट करेगा। Pawan Singh इस बात को सुनते हैं। इसके बाद खेसारी बताते हैं कि मुंबई में कितना एकड़ हम जमीन खरीद लिए हैं। फिर खेसारी सुनाते हैं कि किसी और जगह पर जमीन सस्ता मिल रहा था तो हम उसको भी खरीद लिए हैं। अब Pawan Singh इतना सुनने के बाद परेशान हो जाते हैं। वो वहां से उठते हैं और निरहुआ को देखकर मजाकिया लहजे में कहते हैं कि अब छोड़ा ये जंगलवा पर से हम कूद जाए। जंगलवा मतलब कि एक खिड़की होता है। तो Pawan Singh कहते हैं कि खिड़की के पास जाकर कि अब अगर एक शब्द खेसारी और बोलेंगे, अब अगर एक शब्द इनके मुंह से निकल गया तो हम यहीं से कूद कर अपना जान दे देंगे। निरहुआ यह कहानी सुनाते हैं तो बड़े हंसते हैं। इसके बाद एक और कहानी सानिया मिर्जा की। सानिया मिर्जा के सामने जब खेसारी लाल यादव जाते हैं तब सानिया मिर्जा उनके गाने को एंजॉय करती हैं। लेकिन खेसारी लाल यादव ने जब गाया था कि नथिया वाली सानिया दुल्हा खोजली पाकिस्तानी, तब उस वक्त पर खेसारी लाल यादव कुछ दिनों के लिए जेल में चले गए थे। अब जेल में क्यों चले गए थे? तो कहा जाता है कि सानिया मिर्जा की टीम, सानिया मिर्जा का जो पीआर टीम होता है, उसने खेसारी लाल यादव को जेल पहुंचा दिया। जेल क्यों पहुंचा दिया? तो सानिया मिर्जा को यह गाना अच्छा नहीं लगा। सानिया मिर्जा को गाना अच्छा नहीं लगा तो बात पुलिस तक पहुंची। पुलिस तक बात पहुंची तो पुलिस ने देखा, समझा, तो पता चला कि खेसारी ने वाकई में सानिया मिर्जा के ऊपर गाना गा दिया है। सानिया मिर्जा के ऊपर खेसारी लाल यादव ने जब गाना गाया तो गाने का बोल हमने आपको सुनाया, उसमें लाइन है कि कितना दीवाना गमछा भैमो तारे लोर से, आ नथिया वाली सानिया दुल्हा खोजली पाकिस्तानी। ये गाने का बोल है, गाने का लाइन है और इसी प्रकार से पूरा गाना है। इसमें कई सारे क्रिकेटरों का भी नाम लिया जाता है और बताया जाता है कि सानिया मिर्जा का इनके साथ चक्कर चला, लेकिन सानिया मिर्जा उनसे शादी नहीं करती हैं। इन सबको छोड़कर सानिया मिर्जा पाकिस्तान के प्लेयर के साथ शादी कर लेती हैं और इसी बात पर नाराज होकर सानिया मिर्जा की पीआर टीम ने पुलिस से संपर्क किया। इसके बाद खेसारी जेल चले गए थे। अब आज उनका जो जन्मदिन है तो जन्मदिन के मौके पर तमाम तमाम उनके कहानियों को याद किया जा रहा है कि वो लड़का जब सानिया मिर्जा पर गाना गाता है तो सानिया मिर्जा उसको जेल भिजवा देती हैं, लेकिन वही गायक आज पूरी दुनिया में ट्रेंड कर रहा है। YouTube के वर्ल्ड का जो YouTube का ट्रेंडिंग चार्ट है उसमें ट्रेंड कर रहा है। और अगर कभी सानिया मिर्जा खोल कर देखती होंगी तो उनको भी दिखता होगा कि वो वही लड़का है खेसारी लाल यादव, जिसने कभी हमारे ऊपर गाना गाया और हमने उसको जेल भिजवाया, लेकिन आज वही लड़का पूरी दुनिया में ट्रेंड कर रहा है। Pawan Singh निरहुआ और खेसारी लाल यादव की जो कहानी हमने सुनाई कि तालाब के बीचों बीच खेसारी चमचमाता करोड़ों का महल बनवा देंगे, यह कहानी निरहुआ ने खुद सुनाई थी। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि कैसे खेसारी Pawan Singh को छेड़ते हैं, बताते हैं कि हमारे पास कितना करोड़ रुपया है, हमारे पास कितना करोड़ का जमीन है, और Pawan Singh को यह सब कुछ बर्दाश्त नहीं होता। Pawan Singh यह सुनकर अपने आप को रोक नहीं पाते। बाकी आज खेसारी लाल यादव के जन्मदिन पर पूरा बिहार, पूरा उत्तर प्रदेश, या कह लीजिए कि उनके जानने वाला हर कोई, उनका फैन उनको बधाई दे रहा है। हमारे तरफ से भी उनको जन्मदिन की बधाई रहेगी। खेसारी ऐसे ही अच्छा करते रहे। आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम जानकारी के लिए आप Janta Junction के साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।